तो पार्ट्स ओपिस्पीस की सीरीज में हम नाउन को डिसकस कर रहे थे नाउन के टाइप पढ़ लिए थे ट्रैडिसिनल और मॉर्डन ग्रैमर के अकॉर्डिंग हैं दोनों को पढ़ चुके हैं और आज हम बात करेंगे थोड़ा सा एडवांस लेवर पर आपको सीखने के ल पार्ट्स ओप स्पीच पार्ट्ट्पीच देखें बात करते हैं आप फंक्शन ओव नाउन एक नाउन का क्या क्या हो सकता है है इसके बात करेंगे बात करेंगे किह एक नाउं का function क्या क्या हो सकता है now किस-kis की तरह तरह यूस हो सकता है देरें और नोल्मली चे फैंछन 욕्षबही हैं और और किसरी function हो सकते हैं लेकिन अमने यहां चेंछा पहना निखायर as subset, दूसरा निखायर as direct object, तीसरा निखायर as indirect object, चौता निखायर as object of proposition, पांचो निखायर as complement, और छटा निखायर as possessive, थोड़ा यह advanced level है, मैं आपको बता चुका हूँ, कि यह ठोटी classes के लिए इतना useful नहीं है, क्योंकि उनके थोड़ा standard से बाहर है, बड़ी classes के लिए, है ना, 11th class के लिए खोड़ा ठीक रहे था, 9th class के लिए level थोड़ा high है, तो देखिए, तो noun किसकी तरह काम करती है, subject की तरह काम करती है, जैसे example देखिए, मैं आपको example यह जू समुझाँगा, तो कैसे इस सब की तरह noun काम करती है, देखिए students, सबसे पहले आपका noun है, sentence में noun पहिछान, अब यह first sentence है, the thief roved the journey, अब देखिए, इसमें मैं आपको पता है कि noun किस की तरह काम करता है, subject की तरह, यह आपका जो subject है, तो noun हो सकता है, अब आपका subject का है, इसमें पता है कि thief noun है, इसका बहुत अचल थीव होता है, तो किस की तरह काम करता है, subject की तरह काम करता है, थीव, जबकि नाप नहीं, दूसरा से करती है, राम, court, the bird, उसमें राम क्या है, subject है, और नाप नहीं, proper नाप नहीं, प्रॉपर नाप नहीं, बढ़ चुके है, अब नाम है इसी का, bird भी नाप नहीं, या जूर भी नाप नहीं, लेकिन हमें बात तरहीं सिर्फ, as subject, subject के रूप में काम कर रहा है, यह वाला थीव और राम, फिर मैंने पता है, deduct object, deduct object के रूप में काम कर रहा है, लेकिने लिए this is, he was the this is, उसने, जो this is होती है, यह मतलब, plate वगेरा, प्रकन वगेरा, उसने, बत भुए है, draw part, painted the house, इसमें house, object की तरह काम कर रहे है, तो नाम किसकी तरह भी काम करता है, object की तरह, direct object की तरह, indirect object की तरह, indirect object की तरह भी काम करता है, अब direct और indirect object में का अंदर है या आप पढ़ोगे, लेकि इसमें है, the teacher taught, य यह क्या है, indirect object, यह नाम ने students, फिर मैंने बताया, as object of proposition, यह आप जेक्ट से पहले proposition हो, proposition of object, जैसे तू है, अब Tom noun है, और किसकी तरह काम कर रहे है, यह Tom यहाँ, as object of proposition, नमबर पाँच, compliment की तरह की काम करता है, इस MR के बाद, बाद बार के बाद जो आएगा, वो compliment होता है, किसके बाद, इस MR बाद के बाद, तो लाम इसे डाटर, यह doctor क्या है, compliment है, है compliment लिए, यह doctor है का noun, तो noun किसकी तरह भी काम करती है, compliment की तरह, यह थोड़े advance level है, मैंने बत है आपको, थोड़े बड़ी class की पच्चों को ही समझ में आएगा, यह noun की function है, लेकिन noun, आप subject की तरह भी उसको लगा सकते हो noun को, subject की तरह काम करती है noun, direct object, यह दोनों तरह की object होता है, इनकी तरह भी काम करती है noun, object of proposition, proposition का object होता है, उसकी तरह भी काम करती है, compliment, compliment की जैमा और वाजबर के बाद जो आता है, वो compliment होता है, जैसे आप कहते हो, she is my sister, तो यह जो है compliment, अब sister क्या है, noun है, जैसे आप कहो, कि he is a teacher, तो teacher क्या है, compliment है, और है क्या noun है teacher, क्या है noun, तो यह noun compliment की तरह भी काम करती है, और अगला है, as possessive, सम्मंद बताने के लिए, apostrophe लगता है उसमें, जैसे दीजा राम स्बुक्स, अब राम में के लग्यार को मरता है, यह possessive case होगिया noun, कौन सा case होगिया, possessive case, तो noun, इन सब की तरह क्या करती है, function करती है, इन सब की तरह क्या करती है noun, function करती है, इस किस की तरह है, as a subject करता के रूप में, प्रतेक्स, object, direct object के रूप में, indirect object के रूप में, proposition के object के रूप में, compriment, पूरा कहते है, इसको हिंदी में, पूरा, के रूप में, और वजय से, जो संबंद बताया जाता है, noun में उपर, as लगागा, उसके रूप में भी यह क्या करती है, काम करती है, तो noun के इतने सारे functions देखे बच्चों, फोती चर्पी चीज़ है, यह जानना है, देखे, nouns that are always singular, वो noun जो हमेशा एक बचल में होती है, इनका जो plural form है, वो होता ही नहीं है, मतलग इन nouns में, s, a, s नहीं लगाती है, हमेशा singular form में होती है, s, a, s आप नहीं लगा सकते है, इनकी सक्ल इनकर हमेशा ऐसा ही रहेगा, यह change नहीं हो सकते है, यह हमेशा एक बचल में रहती है, देखे, इस information, सूचना, आप अगर यह कहते हो, सूचना ही, हिंदी में दूसरी है, लेकिन इनकी समें कहते हो, informations, तो यह गलाग है, यह वाड़ी नहीं किसमें कोई, information ही होता, informations नहीं हो सकता, है ना, luggage का मतलब होता है सामान, सामान चाहिए थोड़ा हो चाह जादा हो, जितना भी हो सब को luggage बोला जाएगा, luggage नहीं बोला जाएगा, यह जाएगा, knowledge, business, poetry, poetry नहीं होता जाना है, यह जैसा है वैसा ही हूप रहेगा, यह plural form भी नहीं जाएगा, सीनरी, news, homework, furniture नहीं होता जाना, homework नहीं होता, jewelry, आपुसान गैने को मेरा, progress, mathematics, इस इसे का नाम है मेरित, hair, hair का hairs, journal ही नहीं होता है, journal ही नहीं होता जाना, मेरे बाप, मैं कोंगा my hair, my hairs नहीं कोंगा मैं, my hair, advice, damage, छती नुकसान, work, यह सारी नाम, mostly जो है मैंने आपको लिखी हैं, यह आपके काम की हैं, यह हमेशा singular form में होती है, इनका plural form नहीं होता है, यहां से सुना, यह जो नाम मेरे आपको लिखी है, यह सारी नाम नहीं है, और यहनका हमेशा singular form होता है, यह plural form में नहीं होती है, यह ध्यां देने वानी बात करते हैं, अब बात करते हैं, नाम्स डेटार ओल्वीज फिंगल, वो नाम्स जो हमेशा singular form में होती है, जिनका singular form नहीं होता है, जो एक बचन में यूज नहीं होती है, ऐसी नाम्स मूसली मैं आपको हिंट के लिए बता देता हूं, या तो कोई कुपकरण होता है, जिसमें दो हिस्से होते हैं, जैसे कैची, चिम्ता, जिनमें दो हिस्से होते हैं, या फिर पैनने के परीधान कपड़े होते हैं, पैन, पजामा, ट्राउजर, जिन्स, जिनमें दो हिस्से होते हैं, तो ये नाम्स हमेशा भगवाचन में होती है, सबसे इम्पोटेंट है ये वाले, आप ऐसा बोलोगे C-O-N-G-I-T-U-L-A-T-I-O-N तो गलत बोल रहा है किसी को आप किसी से गयरब कंग्रेटुएशन भाई तो आप गलत बोल रहा है कंग्रेटुएशन होता है ऐस लगेगा कंग्रेटुएशन नहीं गलत है यह अब किसी को गयरब रहा है सब्सक्राइब करें हैं है इनका सिंगुलर फॉर्म नहीं होता है इनका सिंगुलर फॉर्म नहीं होता है तो हम नाउन की लगवग लगवग सारी चीजे डिसकस कर चुके हैं अगर भी बच्चों आपको लगता है कि कोई चीज बाकी है कोई चीज समझे जानी है तो आप क्यूरी में जा करके आप अपना जो पॉस्चन है वो लिख सकते हैं ठीक है अगली वीडियो में बात करेंगे पॉस्चन हो घग कोई है कर एहा है तो नहों किस आप धीक्ट सुछ में।